नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। सो आज से कुछ दिन पहले की बात है, भारत की कई सारी जो media एजेंसीज हैं उनके द्वारा एक रिपोर्ट को पेश किया गया that the Indian rupee is the worst performing Asian currency of 2022। आपके सामने है इकोनॉमिक टाइम्स की ये वाली खबर, आज से दो दिन पहले सामने आई, Indian rupee ends 2022 as worst performing Asian currency. उसके बाद इंडियन एक्सप्रेस ने भी इसको सेम कवर किया, इवन द हिंदू में भी आपको सेम news देखने को मिली थी और मनी कंट्रोल के द्वारा भी यहां पे सिमिलर कहानी देखने को मिली, Indian rupee ends 2022 as the worst performing Asian currency. और ये सारी की सारी जो news हेडलाइंस थी, this was basically inspired from the main news headline of Reuters, जिन्होंने 30 दिसंबर को इस news को पेश किया था that the Indian rupee ends down more than 10% in 2022, जो कि उसकी 2013 से सबसे ज्यादा हमें बड़ी गिरावट देखने को मिली है। लेकिन ये सारी की सारी जो यहां पे आप news हेडलाइंस देख रहे हैं ये फैक्चुअली इनकरेक्ट है, because अगर आप देखें तो कई सारी दूसरी एशियन करेंसीज हैं which includes Turkish lira and Pakistani rupee, जिनमें आपको जो फॉल है वो बहुत ज्यादा देखने को मिली है with respect to the US dollar. In fact not just Turkish lira and Pakistani rupee, और भी कई सारी करेंसीज हैं जो कि india के पहले आती हैं जिनमें हमें बहुत ही भारी फॉल देखने को मिली है। बात करेंगे इस रिपोर्ट के बारे में, क्या ये रिपोर्ट कहती है और क्यों ये फैक्ट्स गलत हैं, उसको भी डिस्कस किया जाएगा। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल राइट, तो media एजेंसीज के द्वारा बेसिकली ये कहा गया था कि 2022 का जो वर्ष था वो Indian Rupee के लिए सबसे खराब वर्ष था, because it was the worst performing Asian currency with a fall of almost 11.3%। और इतना बड़ा फॉल एक ही साल में Indian Rupee ने केवल 2013 में देखा था, जब हमें ऑलमोस्ट इतना ही फॉल देखने को मिला था, because डॉलर जो है वो बहुत ज्यादा यहां पे अग्रेसिव हो चुका है, डॉलर बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है। इनफैक्ट यहां पे आप देख पाएंगे कि जो साल की शुरुआत में Indian Rupee की वैल्यू थी that was 74.33, और अभी जो Indian Rupee की वैल्यू है वो ऑलमोस्ट 82 पे जा चुकी है, यानी कि यूएस करेंसी के संदर्भ में हमारी करेंसी में हमें काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। इनफैक्ट रिपोर्ट ने यह भी कहा कि केवल एक और करेंसी थी जिसमें हमें 12% के आसपास की गिरावट देखने को मिली, and that was the currency of Japanese yen, जिसमें ऑलमोस्ट 12% के आसपास गिरावट देखने को मिली थी with respect to the US dollar. इनका यह कहना था कि बेसिकली ये जो प्रॉब्लम्स थी ये इसलिए देखने को मिली because ऑयल प्राइसेस में हमें बहुत ज्यादा उछाल देखने को मिला, जिसकी वजह से India being a net oil importer उसको अपने फॉरेक्स रिजर्व में से बहुत सारा खर्चा करना पड़ा, जिसकी वजह से उनके पास डॉलर की सप्लाई कम हो गई। बिकॉज डॉलर की सप्लाई कम हो गई तो कॉन्सिक्वेंशली जो Indian Rupee था उसका वैल्यू इंडियन मार्केट में काफी गिर चुका था।
और इनका बल्कि ये भी कहना है कि इस साल जो आने वाला साल जो 2023 का साल है, इसमें इंडियन करेंसी की जो वैल्यू है वो 81.5 से लेकर 83.5 के रेंज के बीच में ही रहने वाली है। इनफैक्ट इन्होंने यहां तक बोल दिया कि अगर मान लीजिए Indian Rupee अप्रिशिएट करेगी भी तो तब भी वो बाकी अपने जो एशियन पेयर्स हैं, जो बाकी एशियन करेंसीज हैं, उसमें वो ज्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगी। इवन इमर्जिंग मार्केट्स के क्षेत्र में वो बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगी। केवल साउथ कोरिया की जो वॉन है और जो थाई की बाट है वो यहां पे शायद थोड़ा बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकती हैं, लेकिन ये वाले फैक्ट्स साफ-साफ गलत हैं। पहला फैक्ट बिल्कुल सही है कि Indian Rupee में हमें 11.3% की गिरावट देखने को मिली है, इसमें कोई दो राय नहीं कि जी हां, जो करेंसी चौहत्तर रुपए के आसपास थी वो करेंसी आज बयासी तिरासी रुपए के आसपास पहुंच चुकी है। लेकिन ये बिल्कुल गलत है कि Indian currency is the worst performing currency for 2022, because अगर आप देखेंगे तो एशियन करेंसीज में आपको बहुत सारी ऐसी करेंसीज हैं जिनमें बहुत ही भारी गिरावट देखने को मिली। सबसे सिंपल आंसर तो यहां पर बनता है श्रीलंकन रुपी का, बिकॉज श्रीलंका में आपको मालूम होगा कि वहां पे उनकी इकोनॉमी बैंकरप्ट हुई, उनकी इकोनॉमी डिफॉल्ट हुई, जिसके चलते वहां पर जो गिरावट थी वो ऑलमोस्ट आपको 80% की देखने को मिली एक साल के अंदर। आप लोग यहां पे देख पाएंगे कि जो करेंसी साल की शुरुआत में 200 रुपए से शुरू हुई थी वो साल के अंत तक पहुंच चुकी थी ऑलमोस्ट टू 365, 370 रुपीस के आसपास पहुंच चुकी थी। सेकंड, अगर Turkish Lira की बात करें तो वहां पर this is the second worst performer with a fall of over 40%। इसका भी चार्ट आप यहां पे देख पाएंगे कि जो करेंसी साल की शुरुआत में शुरू हुई थी लगभग 13 रुपए के आसपास, वो साल के अंत में ऑलमोस्ट अठारह, साढ़े अठारह रुपए के आसपास पहुंच चुकी थी। उसके बाद अगर पाकिस्तानी रुपी की बात करें तो इसके भी हालात बहुत खराब थे क्योंकि इनकी करेंसी भी 27.1% गिरी है। इसका भी चार्ट देख पाएंगे कि जो currency 1 US dollar in the beginning was almost equal to 178 Pakistani rupees, वो कहानी पहुंच चुकी थी एट 227। तो इनके केस में जो गिरावट देखने को मिली है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक देखने को मिली है। इवन बांग्लादेशी टका में हमें लगभग 20% के आसपास की गिरावट देखने को मिली है। इनफैक्ट पूरा चार्ट आप लोग यहां पे देख सकते हैं, this is 1, this is 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। तो इंडियन करेंसी जो है वो ऑलमोस्ट 8वें नंबर के आसपास आपको देखने को मिलती है। इंडियन करेंसी में जो एग्जैक्ट गिरावट देखने को मिली है दैट इज ऑफ 11.06%। इसके ऊपर Sri Lanka, Turkey, Pakistan, Bangladesh, Myanmar, Japanese, Israeli, even Israel की इकोनॉमी की जो करेंसी है उसमें भी हमें ज्यादा बड़ी गिरावट देखने को मिली है। सो क्लियरली जो हमारे सामने ये रिपोर्ट्स पेश करी गई हैं ये पहली बात तो गलत है और दूसरी चीज इनमें प्रॉपरली रिसर्च भी नहीं करी गई है। आप लोग के सामने ही है कि बेटर करेंसीज, बेटर इकोनॉमीज जैसे कि इसराइल और जापान में भी जो उनकी करेंसीज हैं वो ज्यादा गिरी हैं। इवन ताइवान और इंडोनेशिया की करेंसीज में भी हमें सिमिलर लेवल्स पे गिरावट देखने को मिली है, similar to the INR. In fact जो चाइना का युआन है उसमें भी हमें लगभग साढ़े आठ परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली ही है। Therefore once again it is completely false कि जो Indian Rupee है that was the worst performing currency in the year 2022, because और कई सारी एशियन करेंसीज हैं जिन्होंने असल में Indian Rupee से बहुत खराब परफॉर्मेंस दी है। सो, यहां पर जो प्रॉब्लम है वो बेसिकली ये बन जाती है कि जो इंडियन media के द्वारा इस रॉयटर्स की रिपोर्ट को इस तरीके से दिखाया गया जो कि शो करता है कि Indian Rupee worst performing currency है, लेकिन रॉयटर्स ने अपनी रिपोर्ट में केवल ये लिखा था कि Indian Rupee is one of the worst performing currency. इन्होंने ये नहीं कहा था कि this is the worst performing currency. तो ये जो रिपोर्ट है ये साफ साफ यहां पे गलत बन जाती है। बाकी आप लोग की क्या राय है डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले साथियों बताना चाहूंगा, Testbook लाया है SuperCoaching, जिसमें कि जीएस, ऑप्शनल और सीसैट कोर्सेज आपके लिए एक ही सब्सक्रिप्शन पैकेज में अवेलेबल करवाए जाएंगे, including mock test and study notes. और ये सभी चीजें आपको मिल रही हैं मात्र तीस हजार रुपए में अगर आप लोग मेरा Coupon Code Anirudh use करते हैं। इसमें आपको कई सारे सुपर टीचर के कोर्सेज जैसे श्रीराम IAS, लुकमान IAS, ओजांक IAS और मेरे द्वारा बनाया हुआ साइंस एंड टेक का कोर्स भी अवेलेबल करवाया जाएगा। Thank you so much for listening, stay tuned and.